Identify the angle created by the minute hand and the hour hand at 2:30 PM. हमसे ये पूछा है कि जो एंगल क्रिएट होगा किसके बीच में? मिनट हैंड। वो क्लॉक में दो तरह के हैंड होते हैं, एक मिनट हैंड जो मिनट शो करता है और ये हैंड थोड़ा बड़ा बड़ा होता है, बिगर हैंड होता है, और एक होता है आर हैंड जो छोटा छोटी उसकी हैंड होता है और वो आर शो करता है, यानी कि कितने पीएम हुए हैं, टू पीएम हुए हैं, ये शो करता है, और टू बज के कितने मिनट्स हुए हैं वो मिनट हैंड शो करेगा। तो इनके बीच में जो एंगल बनेगा एट what time 2:30 PM पे, वो एक्यूट होगा, ऑब्ट्यूज होगा, स्ट्रेट होगा या राइट होगा, ये हमें देखना है। तो पहले हम एक क्लॉक बना लेंगे। तो क्लॉक के लिए पहले एक सर्कल ड्रॉ करेंगे लाइक दिस, और यहाँ पर कुछ नंबर मार्क करेंगे। यहाँ 12 क्लॉक बनाने के लिए, ये 3, यहाँ 6 और यहाँ पर 9। अब 2:30 पीएम बजाने तो हमें बाकी के भी नंबर यहाँ 1 लिखना होगा, यहाँ 2, यहाँ 3 और 4 के बीच में 4 एंड 5 आएगा, यहाँ 7, यहाँ 8, 9 और 12 के बीच में 10 और 11। तो क्लॉक कुछ इस तरह से होती है। यस सर, इस तरह से होती है। अब 2:30 पीएम पे मान लो ये इसका सेंटर हो गया क्लॉक का यहाँ पर, तो जो आर हैंड होगा यानी कि छोटी वाली सुई वो 2 पे होगी और मिनट हैंड यहाँ पर होगा, ठीक है। तो ये किस टाइप का एंगल बना रहा है? ऑब्ट्यूज, एक्यूट बना रहा है, ऑब्ट्यूज बना रहा है, स्ट्रेट या राइट। तो मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 47 में बताया था कि कैसे हम आइडेंटिफाई करते हैं कि पर्टिकुलर एंगल एक्यूट है या ऑब्ट्यूज है, ठीक है, या राइट है, ये मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। स्ट्रेट एंगल का मैं बता दूं, स्ट्रेट एंगल होता है जब बिल्कुल स्ट्रेट लाइन पे दोनों रेज हो, तो आप वो वीडियो देख सकते हो, उससे आपके अंडरस्टैंडिंग बेटर होगी। फिर भी मैं एक बार रिपीट कर रहा हूँ कि वो मैंने क्या बताया था उसमें, लेकिन उस वीडियो को भी देखना तो और अच्छे से आपको समझ आएगा। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। आप किसी भी एक को बेटा जीरो लाइन मान लो इन दोनों रेज में से, मैं ये वाले को मान रहा हूं, और इस पे आप एक 90 डिग्री एंगल बनाओ। ये मान लो मैंने इस पे यहां पर 90 बना दिया इस वाली रे पे। अगर आप जिसकी जो दूसरी रे है जैसे आर हैंड है, ये 90 और 0 के बीच में आ जाए तो एंगल एक्यूट होगा। 9 किसके बीच में आ जाए बच्चा? 0 और ज़ीरो डिग्री वाली लाइन, जो ये ज़ीरो वाली डिग्री वाली लाइन थी, और ये जो अभी मैंने ये बनाई है, ये 90 डिग्री की लाइन है। अगर मान लो यहाँ तो ना R hand, suppose R hand यहाँ होता तो ये नहीं राइट एंगल बनता, लेकिन अभी राइट एंगल नहीं बना। लेकिन क्या ये जो ये वाली रे है, सेकंड रे, इन दोनों रे के बीच में तो नहीं आ रही, तो ये एक्यूट एंगल तो नहीं होगा, तो एक्यूट को तो मैं क्रॉस कर देता हूँ। क्या ये ऑब्ट्यूज होगा? यस, ऑब्ट्यूज क्यों होगा? क्योंकि ये 90 के बियॉन्ड है और 180 से पहले है। 180 होता तो स्ट्रेट हो जाता, यहाँ अगर ये मैं स्ट्रेट एंगल बनाऊं तो ये 180 डिग्री का है। अब जब 90 और 180 के बीच में अगर रे है, जैसे ये 90 डिग्री है और ये 180 है, इसके बीच में रे है तो एंगल ऑब्ट्यूज होगा। तो स्ट्रेट भी नहीं है ये एंगल जो है, राइट भी नहीं है, कौन सा है ये बच्चे? Obtuse angle. So option two obtuse angle is our answer.